आपको याद होगा मैंने कुछ महीने पहले इंप बता दिया था कि केंद्र सरकार सत्यंद्र जैन को एक फरजी केस में गिरफतार करने वाली है मुझे बहुत ही विश्वस्निय सूत्रों से ये पता चला था कल उन्ही सूत्रों से सूचना मिलिये कि अगले कुछ दिनों में केंद्र सरकार मनीश सिसोधिया को भी गिरफतार करने जा रही है पता चला है कि केंद्र सरकार ने सभी जहांच एजन्सीज को मनीश सिसोधिया के खिलाफ कोई ना कोई फरजी केस तयार करने को काई जैसे इनोंने सतेंदर जन के खिलाब फरजी केस किया है वैसे ये लोग मनीश जी के खिलाब भी फरजी केस बना रहा है मनीश सोधिया भारत की शिक्षा क्रांती के जनक है आजाद भारत के इतिहास के शायद वो सबसे बहतरीन शिक्षा मंत्री है सरकारी स्कूलों में पहले गरीबों के बच्चों को थर्ड क्लास शिक्षा मिलती थी दिली के सरकारी स्कूलों में 18 लाख बच्चे पढ़ते हैं इन सभी बच्चों का भविश्य अंधकार में था मनीश जी ने इन बच्चों को अच्छे और सुनेरी भविश्य की उमीद दिये मनीश जी ने इनके माता-पिता की आखों में चमक दिये आज मैं उन अठारा लाख बच्चों से पूछना चाहता हूँ बच्चों क्या आपके मनीश सिसोधिया भरष्ट है मैं उनके माता-पिता से पूछना चाहता हूँ कि ये लोग आपके मनीश सिसोधिया को भरष्ट कह रहे हैं आपको क्या लगता है मनीश सिसोधिया ने ना केवल दिल्ली बलकि पूरे देश के गरीब बच्चों को उमीद दिये कि उनके स्कूल भी बदल सकते हैं दिल्ली के शिक्षा करांटी की धमक केवल भारत में ही नहीं आज पूरी दुनिया में गुँज रही है पूरी दुनिया के देशों से दिल्ली सरकार के पास निमंत्रन आ रहे हैं हमें भी happiness class सिखाओ हमें भी entrepreneurship class सिखाओ मनीज जी ने पूरी दुनिया में भारत का नाम रोशन किया है ऐसे व्यक्ति को जेल में डालना चाहिए या उन्हें पूरे देश के स्कूलों को ठीक करने के जिम्मेदारी देनी चाहिए मुझे ऐसा लगता है कि सतेंद्र जैन और मनीज से सोधिया को फरजी मामलों में जेल में डालके दरसल ये लोग दिल्ली में शिक्षा और स्वास के क्षित्र में जो अच्छे काम हो रहे हैं न उन्हें रोकना चाहते हैं पर चिंता मत किजिए मैं ऐसा कभी नहीं होने दूँगा सभी अच्छे काम चलते रहेंगे मैं हमेशा कहता हूँ मुझे राजनीती करनी नहीं आती मनीश को और सतेंद्र को जेल में डालने की पीछे इन लोगों की क्या राजनीती है मुझे नहीं पता मुझे समझ नहीं आता मुझे केवल ये पता है कि मनीश और सतेंद्र जैसे लोगों को जेल में डालने से केवल देश का नुकसान है अगर मनीश और सतेंद्र भरष्ट हैं तो फिर इमानदार कौन है खेर, मेरी प्रधान मंत्रीजी से हाथ जोड के विंति है ये एकएक करके जेल में डालने की बज़ाए आप आम आदमी पार्टीजी के हम सभी मंत्रियों और सभी MLS को एक साथ जेल में डाल दीजिये सारी जाच एजन्सी को बोल दीजे कि एक साथ सारी जाच कर ले आप एक-एक मंत्री को गिरफतार करते हो इसे जंता के कामें में बादा होती है आप सतेंदर जैन जी दिल्ली में कई और नए महला क्लेनिक बनवा रहे थे वो दिल्ली में पानी और बढ़ाने के लिए कई नए प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे थे यम्रा की सफाई पे काम कर रहे थे अब वो सारे प्रोजेक्ट्स धी में पड़ जाएंगे जिस केस में उन्हें गिरफतार किया है आपने उसकी जाँच पहले ही सी बिया और इंकम टैक्स वाले कर चुके हैं उन्हें कुछ नहीं मिला क्योंकि केस में कीस तो फरजी है उसमें कुछ है ही नहीं अब उसी केस की दुबारा जाँच एड़ी कर रही है एक एक केस को कई कई साल तक अलग-अलग एजंसी बस जाँची करते रहेंगे क्या तो फिर जंता का काम क्शन करेंगे हम लोग इसलिए मेरी आपसे विंती है हम सब को एक साथ गिरफतार कर लो एक साथ सारी जाँच एजनसी से हमारी सब की जाँच करवा लो जितनी रेड करनी है रेड कर लो एक साथ कर लो ताकि उसके बाद हम काम कर सके हैं हमें राजनीती समझ नहीं आती कुछ लोग कहते हैं ये हिमाचल के चुनाओ के विज़े से किया जा रहा है कुछ लोग कहते हैं ये पंजाब चुनाओ के नतीजों का बद्रा लिया जा रहा है हमें नहीं पता क्या कारण है जो भी कारण है हमें गिरफतार होने से डर नहीं लगता पर सब को एक साथ करवा लो आपने पांच साल पहले भी हम सब पे कई-कई रेड करवाई थी किसी किया एक पैसे की चोरी नहीं मिली हमारे 20 से ज्यादा MLS को गिरफतार किया गया सारे के सारे कोट से छूट के आगए सब मामलों में कोट ने जाँच एजिंस्यों को खूब डांटा कि यह क्या कर रहे हो आज हम हर जेगे गर्व के साथ मजाक में कहते हैं कि हम सब लोग मोदी जी से इमानदारी का सेर्टिफिकेट लेके आए हैं अब फिर से यह जेल-जेल का गेम शुरू हो गया तो हमारी आप से हाथ जोड़ के बस एक विंदी है हम सब को एक साथ जिरफतार करके सारी जाँच करवा लिजे मुझे पूरा विश्वास है एक बार फिर से हम आप से देश की सबसे इमानदार और देश भक्त पार्टि का सेर्टिफिकेट लेके जाएंगे जाएंगे